Hello friend, welcome to my channel. गले का डिज़ाइन बनाने के लिए सबसे पहले हमें बकरम लेना है। बकरम की लंबाई और चौड़ाई हम ऐसे नाप लेंगे। अब हम बीच में से बकरम को फोल्ड करके चार इंच की लंबाई पे टिक लगाएँगे। लंबाई पे टिक लगाने के बाद दो इंच दो पॉइंट की चौड़ाई नाप कर टिक लगानी है। अब हम इसे गोल शेप का पैटर्न देते हुए ऐसे लाइनिंग कर लेंगे। इस लाइन के बगल में हमें एक एक इंच की चौड़ाई नाप कर टिक लगानी है और इस टिक को लाइनिंग कर लेनी है। तो ये देखिए, हमने टिक को लाइनिंग कर ली है। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें। तो ये देखिए, हमने गोल शेप के पैटर्न में डिज़ाइन की कटिंग की है। इसे इस्त्री की सहायता से कपड़े पे चिपका लेंगे और यहाँ किनारे की साइड से कपड़े को ऐसे फोल्ड करके सिलाई चला लेनी है। सिलाई चलाते हुए हमारी ये लाइन कंप्लीट हुई। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद अब हमें चकोर शेप में कटा हुआ ढेर सारा कपड़ा लेना है। इस कपड़े की लंबाई और चौड़ाई दोनों साढ़े तीन इंच है। यहाँ कोने की साइड से कपड़े को फिंगर की मदद से रोलिंग करेंगे, फिर ऐसे फोल्ड करके किनारे की साइड में सिलाई चलाएँगे। बिल्कुल इसी तरीके से एक के बाद एक सारे कपड़े को हमें रोलिंग करके ऐसे फोल्ड करना है और किनारे की साइड में सिलाई चला लेनी है। बिल्कुल इसी तरीके से इस डिज़ाइन की हम एक लंबी सी लाइन बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए, डिज़ाइन की हमने एक लंबी सी लाइन बना ली है। किनारे की साइड से हम एक्स्ट्रा कपड़े को ऐसे कट कर लेंगे। अब हम इस डिज़ाइन को ये वाले डिज़ाइन में ज्वाइंट करेंगे। एक डिज़ाइन का गैप छोड़ते हुए यहाँ पर डिज़ाइन को ऐसे लगाएँगे और इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। सिलाई चलाते हुए हमारी ये लाइन कंप्लीट हुई। अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे। डिज़ाइन के पीछे की साइड से हमें एक्स्ट्रा डिज़ाइन के कपड़े को कट कर लेना है। ये देखिए, ऐसे कट कर लेंगे। एक्स्ट्रा कपड़े को कट करने के बाद हम इस डिज़ाइन को सूट के कपड़े में ज्वाइंट करेंगे। तो ये रहा हमारा सूट का कपड़ा। सूट के कपड़े को हमें ओपन करना है और ये हमने सूट का कपड़ा उल्टा लिया है। ये देखिए, सूट के कपड़े पे डिज़ाइन को ऐसे लगा, लगाकर लंबाई नाप लेंगे। सात इंच की लंबाई तक हमें डिज़ाइन को ऐसे लगाना है। अब जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है, बिल्कुल उसी शेप में हम यहाँ से सिलाई चला लेंगे। ये बहुत ही इजी तरीका है न्यू पैटर्न में neck design बनाने का। आप इस डिज़ाइन को टॉप में भी बना सकती हैं और सूट में भी बना सकती हैं। अब ये देखिए, सिलाई के हल्के से बगल में हम एक्स्ट्रा कपड़े को ऐसे कट कर लेंगे।
अब हमें डिज़ाइन को फोल्ड करके सीधा करना है। डिज़ाइन को टाइटली खींचते हुए सीधा करिएगा, जिससे आपके डिज़ाइन में परफेक्ट फिनिशिंग आएगी। अब हम इसके ऊपर सिलाई चलाएँगे। सिलाई की स्टार्टिंग हमें यहाँ से करनी है। ये देखिए, टाइटली कपड़े को ऐसे खींचते हुए सिलाई चलाएँगे। हमारी ये लाइन कंप्लीट हो चली है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। अब हमें एक और डिज़ाइन बनानी है। उसके लिए हम एक लंबा सा बकरम कपड़े पे चिपका लेंगे। इस बकरम की लंबाई हमने साढ़े बीस इंच ली है और इसकी चौड़ाई दो इंच दो पॉइंट है। बकरम को कपड़े पे चिपकाकर किनारे की साइड से कपड़े को ऐसे फोल्ड करके सिलाई चला लेनी है। यहाँ से धागे को कट करेंगे और कपड़े के दूसरे साइड में भी सीधी सिलाई चला लेंगे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें। अब हम इस कपड़े को बीच में से ऐसे फोल्ड करेंगे। ये देखिए, ऐसे फोल्ड करने के बाद कपड़े के बीच में हमें यहाँ पर डेढ़ इंच की लंबाई पे टिक लगानी है। फिर दोनों साइड से हम तिरछी में ऐसे लाइन अप कर लेंगे। जिस शेप में हमने लाइन अप किया है, बिल्कुल उसी शेप में हमें इसके ऊपर सिलाई चला देनी है। अब हम धागे को कट कर लेंगे। यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े को हमें कट कर लेना है। एक्स्ट्रा कपड़े को कट करने के बाद ये देखिए, कपड़े को हम ऐसे फोल्ड करेंगे। बीच में से ऐसे फोल्ड करने के बाद आपका ऐसा डिज़ाइन बनेगा। अब इस डिज़ाइन में हम गले की डिज़ाइन को ये देखिए ऐसे ज्वाइंट करेंगे। दोनों डिज़ाइन को परफेक्ट शेप में ऐसे बैठाकर हमें ज्वाइंट करना है। सबसे पहले यहाँ पर हम लाइनिंग कर लेंगे। अब जिस शेप में हमने लाइनिंग की है, बिल्कुल उसी शेप में कपड़े को ऐसे कट कर लेंगे। अब ये देखिए, ये वाले डिज़ाइन को हमें फिर से डिज़ाइन में यहाँ पर ज्वाइंट करना है। दोनों डिज़ाइन को ऐसे ज्वाइंट करने के बाद अब जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है, बिल्कुल उसी शेप में हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, दोनों डिज़ाइन को ज्वाइंट करते हुए हमारी ये लाइन कंप्लीट हुई। यहाँ से हम एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। अब हमें इस डिज़ाइन में मार्केट वाले बटन को लगाना है। तो मार्केट जैसा बटन घर पे बनाने के लिए हमने शर्ट के बटन को कपड़े में ऐसे फोल्ड किया है। धागे की मदद से कपड़े को अच्छे से लॉक कर देंगे और यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे।
सुई धागा की मदद से यहाँ तीन बटन लगाएँगे और रोलिंग वाले डिज़ाइन में हम मोती लगा देंगे। तो ये देखिए, बटन और मोती लगाने के बाद जब आप इस डिज़ाइन को फिटिंग साइज़ देकर पहनेंगी तो ये देखिए हमारे डिज़ाइन का फाइनल लुक जो कि बहुत ही सुंदर लग रहा है। आपको ये डिज़ाइन कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। इसी के साथ हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में एक नए डिज़ाइन के साथ। Thanks for watching my video.